हालो दोस्तो स्वागत आप सब्लीक आपके अपने चनल पी सक्सेश क्लासेज में दोस्तो मैं माइस-लेड़ है पेस कलाक एक्जाम है बनागे जाना और दोस्तों यह पीडियोफ मैं थोड़ी दर बाद टेलेगाम चैनल एक्षिस क्लासेज में डाल दूँगा तो टेलेगाम चैनल जिन्होंने जोइन नहीं किया वह जोइन कर लेना ठेक और जिनका एक्जाम हो गया दोस्तों वह भी वीडियो देख सकते हैं एक काफी कुछ मिलेगा इस वीडियो के अंदर ठीक है तो अब अपनी स्टार्ट करते हैं दोस्तों विडियो देखना पूरी पूरी वीडियो देखना यह में रिक्वेस्ट वीडियो लाइक जरू करना और कुछ कुछ कुछन में होमवर्क के अंदर दूंगा तो उनका अंसर कर देना अपने ठीक है तो अपने स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह पहला सेट है पहले सेट के अंदर बोल रहा है तोटल 9000 रोयल पास सिंपल एंड इलाइट पर्चेस्ट इन सीजन 13 ऑफ पबजी मोबाइल बाइप लेस ठीक है तो टोटल 9000 रोयल पास से इलाइट और सिं आधे टीक है तो टोटल रोयल पास से हैं न हो जा तो दो कौन-कौन से एक तो सिंपल है एक पास से सिंपल एक है इलाइट यह समझ में आए फिर इसके अंदर बोई और गर्ड बोले तो ओबिसली यहां पर बोई होगा बोई होगे और यह गल्ल कि टीक है बॉइस गर्ल इस पर आगे बोला है दे रेशो ओफ बॉइज टू गर्ड फू पर शेजड शिम्पल रोइल पास इस थर्टीन इस टू सेवन तो जो सिंपल रोयल पास करीद रहे हैं उनका रेशो कितना है तेरा और साथ तो थर्टीन और सेवन तो यह सेम रेशो में होंगे तो इसको अपन थर इलाइट रोयल पास जो इलाइट रोयल पास करीद रहें यह वले यह आर 1440 ज्यादा है तो इसे 1440 ज्यादा कैसे करेंगे 7a इलाइट रोयल पास जो तो इसका कहने का मतलब यह है कि जो टोटल बोई जना जो एलाइट रोयल पास करीद रहें वह गल्स है ना जो इलाइट रोयल पास करीद रहें बहुत सब्सक्यारे कुष्यन में बहुत सरी नियुक्त कुष्यन में नॉर्मल आर्समिर में तो आ जागा नहीं कितने ज्यादा है तो नीजार में तो नो जार में से पहले तेनी जार जाएंगे 100 to라고요 पांचेजार शर्म 9ilib तो क्या करो इससे को 26 तो क्यों तो डहींड कर लो और ये 700 इधर अब ओभी भी तो टोटल 2760 प्लस बोई के हैं 3400 सी ज़्यादा है तो 3400 सी में एड़ कर देंगे जीरो आट से चवदा एक साथ चार ग्यारा बारा तीन दो पांच रिक छे तो टोटल बोई हो गए 6240 समझ में आगया कैसे किया मैंने क्या बोला है कि टोटल रखाया उसमें से बोला है कि जो टोटल बोई है ना वह 3400 चारसो चारसो च्छाशी ज़्यादा है गल्स में से तो 3400 सी अपने क्या क्या टोटल में से सब्स्ट्रेक्ट कर लिया घटा लिया फिर कितना बचाए 5520 फिर इसको दो से डिवाट कर देंगे क्योंकि टोटल बोई जागा है टोटल गल्स आगई समझ में यहां तक तो क्लियर हो गया आपके बिल्कुल अब आगे देखते हैं यह हो गया इसको थोड़ा रफ करते तो हूं में टोटल बोई और गल्ल आगए अब तो बहुत असान होगा आप सोल करने हों अब कुछ भी नहीं बचाए स्कूशन के अंदर कैसे अब देखो टोटल बोई पता है और टोटल बोई यह वाला पता है इनको एड़ करके इसकी वेल्यू के बराबर करतेंगे तो तेरा है प्लस चौदा सो चालीस 1440 उसकी वेल्यू चाहे जाथ सो गटाना है तो यह होजाएगा 8400 चाहार आट सो क्वेल्यू 4800 के बराबर होगी इससे कटेंगे एक की वेल्यू कि त्यागी दोजनी की चाहर दोसो चालीच एक लिए पिए दोसो चालीच अब सब कुछ सोल हो जाएगा तो 240 को 13 से गुणा करना है यहां पर यह कड़िया फिर 240 को साथ से गुणा भी करना है यहां तो यह आगया अब 1680 में 1440 जोड़ना है यह निकालने के लिए टो इसमें 1440 जोड़ देंगे जीरो 842 है रूखना इसको इदर लिखते हूँ में 1440 में किता जोड़ना है 1680 चार बारा एक 1420 तो यह भी आए गां थीसवे गां मादै यह वेल्यूंद फाली गडी तो इसमें से एक्टाद देंगे तो एलाइट रोल पास वाली गर्ड आजाएगी तो 1680 1680 को पहले 1700 बनाएंगे 20 अब 1727 जाने में 2700 जाने में 1060 तो 1080 आजाएगी समझ माया यह डायट केलकुलेशन मैंने बता रहिए आप लोगों को बहुत बार देखना आप पूरानी वीडियो तो यह अपने सुल 잃 अब केषने में सबसे बड़ी चीज यहीं होती है कि बहुत अग्जाम में świat करते हैं और उनसे नहीं होती है और है क्यों होती है क्यों कि कॉंसेंट्रेशन यादा चीत डीयग Motor कव This नहीं में फिर भी कम होगा थोड़ा पूद चल जाएगा इसमें 100 प्रसेंट चीए तब यह कैसे बनती है तो यह अपने सोल कर लिए इनके विल्यों आगे अपने पास अब कुशन देखते हैं कि कुशन तो सिंपल ही हैं पहला कुशन बोला है मैंने ऑप्शन नहीं रहा हैं ताकि हम इसान चीए टोटल बोईज हूँ पर्चेश्ड इलाइड हूँ पर्चेश इंपल रोयल पास वह कितने थे 3120 अपने निकाले थे और वाट परसेंट ओफ टोटल बोईज हूँ पर्चेश्च इलाइड वी इस आया था यह कितना है एंड़ परसेंट है इसका जिदी सी वाले टोटल कितने थे तो यह थे 3120 और बाद टेबल बनानी पड़ी कि अब मैं थोड़ा में नोट कर लूँगा ताकि अपने आसान हो लोग तो सिंपल डोएल पास वाले कितने हो गए यह इसमें जोड देंगे आसी इसमें यह बद तीसो प्लस और चास सो हो गए ठीक है इसको में लिखी लेता हूं ताकि आप लोगों को दाइट-डाइट सब्सक्राइब में प्रप्लम में को सौल करवाने में प्रप्रब्लम नीं आएगी ठीक है 121320 ,320… आप लोग भी नोट करके रखना है इसको ठीक है अब जल्दी हो जाएगा है अब क्या बोला है बोला टूटल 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 नम्बर प्लेयर्स फूट इलाइट रोयल पास वाले कितने हैं असीस में जोड़ेंगे 222 तो तो बैया लिस्टो दो जिरू कर जाएंगे श्याट अड़ चार चैसाथ बैया लिस्ट एट इस्टू सेवन आंसर आजाएं ठीक है टूटल गल्स अगला कुशें है टसमटल नथा मुद्ट फूटेश्ड रोयलप स्टूव और हौछ अलेज सेंगा तो इलाइट रोयलेकल कितनी है वह 1,000 पिए और सिंपल रोयलपास विली से कितनी कमं या ज्याը तो कितना art केस्ड इनके छसे pert परसंटेज नहीं पूचा है नॉर्मल वेल्यू पूछी तो इसका अंसर आप कमेंट सेक्षिन में देना में क्या आथा है फोर्ड का अंसर रोमबर्ग में कमेंट में देना ठीक है जो क्लास देख रहे हैं फिफ्ट वाला में करवा देता हूं यह थोड़ा अच्छा कुश्यन है इफ दे रेशो ऑफ बोईज हूँ पर्चेस सिंपल रोयल पास इंस सीजन थर्टीन तो अपने सोल किया वह सीजन थर्टीन ही था अपने सीजन थर्टीन ही सोल किया था यहां ठीक है अब आगे देखते टो रेशो पोईज में स्वाशो पर्चेस पर्चेस्सिंपल रोयल पास कितने था वह 325 अब यहां तो तेरा और बारा के रेख्यों देरा अब सीजन यह तरह शीजन तेरा में 4 किवल इतनी है तो पांस देखालेंगे तो चारू किसे काटेंगे तो सीजन 12 के बोई जा जाएंगे जिन्होंने सिंपल लोई पांस करीता है पांच वाट चालीज चाल पहुंच चालीज चाल पहुंच चालीज सो ठीक है तो यह दे रखा है तो यह दे रखा है तेरा और बारा करें शीजन बढ़ी लाइट और गल वाला तो इलाइट में गल्ड है वन जिरो यह थी तो चेक इवल इसके बराबर तो इसके चाट देंगे चेकंच चार चार चाट अड़ जीरो तो ग्यारों को इससे गुणा करेंगे जीरो ग्याराट अठाशी आठ ग्याराइकम ग्याराट उन्नीस वस्टी आगए देन फाइंट तो टोटल नंबर ओफ बोईज फू पर्चेस्ट शिंपल रोवल पास यह रहे और यह रहे पास गए इनको पहला है तो यह पहला सेट हो गया अब आगे के सेट करते हैं अब सेट नमबर टू टीक है पहला आप खुट रही करो इनको बोला है देर आर टोटल टोटल स्टुडेंट के बारे हम बोला है फिर आगे बोईज गयर्ड वापस आ गए तो समझ में आगे आपन को कि टेबल कैसे बनेगी टेबल उसी फूर में बनेगी पी क्यू आर फिर इदर बोईज इदर गयर्ड टीक है तो इस फूर में टेबल बना लेते हैं पहले फिर टोटल कितने स्टुडेंट है चौदास वह तो यहां पर टोप पे लिए फिर आगे बोला है अब रिश्यो में संजाओंगा आप टोटल स्टुडेंट इन पी आर एट परसेंट मोर देन देट ओफ इन आर में जो टोटल स्टुडेंट है उससे एट परसेंट ज्यादा परसेंट जाएगा तो यह याज होना चाहिए चार दुनी आठ पचीस तो दो बटा पचीस है अब यह दो बटा पचीस को कैसे लिखेंगे अब कुशन के अंदर क्या बुला है पी आर एट परसेंट मोर देन देट ओफ इन आर ठीक है आर आर लास्ट में आ रहा है तो आर क अपनिया लिखेंगे 25 अब 25 ऐसे एट परसेंट ज्यादा तो इसमें क्या करना है 25 में प्लस टू यह एड करेंगे तो अगला आएगा 27 समझ में आएगा कैसे लिए मैंने 8 परसेंट मोर देन बोला है तो एट परसेंट का रिश्यों होता है टू बाइट 25 आर का हो गया तब 25 ऐ है 25 ऐ इसका 8 परसेंट निकाल सकते हैं निकाल लो दो ही आएगा 25 से चार बार चार से दो बार तो दो ही आया तो अब 25 से दो ज्यादा है मतलब सता ही से समझ में आए नॉर्मल चीज जो बिल्कुल बिगिनर है उनको बताईए मैं और जो रेशो में अब खेलना सीख रह और 33.33 परसेंट लेस्ट लेस्ट अब कितने हैं 27 ठीक है इससे 33.33 किता होता है यह तो इन तिनों को एड करेंगे और 14 के बराबर करेंगे तो पी क्यू आर की टोटल टोटल इंडिजल तो आ जाएंगे तो 27 है प्लस 18 है प्लस 25 है इतना लिखना नहीं यह डाइट 25-25 पचास प्लस दो बावन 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 प्लस अठारा साथ सत्तर तो 70 एकी विल्यू आगई इसको काटेंगे साथ दूनी चौदा बीस एकी विल्यू कितीन आगई ट्वंटी तो पी यह तो आर में टोटल इस्ट्रेंट किते हो गए 500 इसमें हो गए क्यू में हो गए अब इनको एड़ करके देख लो चौदा सो आजाएंगे अब बोईस और गल्स आगे क्या बूला है यह चीज तो अपन को निगालनी पड़ेगी आगे बूला है दर रिश्यो ओफ बोईस इन पी एंड क्यू इस टैन इस्टू सेवन रेस्पेक्टिवली तो बोईस का बोला है अब सिक्टी परसेंट क्या होता वो ही मैंने बता है अब यह क्यूं का मानें जाएं नीचा वाला इससे तीन ज्यादा मतला आठ तो क्योंकि गांड हो गई 5B तो यह हो गई एट भी क्लियर हो गया है यहां तक तो बिलकूल फिर आगे बोला है टोटल बोई इन आर इस फोर्टी टू इस टू सिक्स बई सेवन है तो यह ऐसा है सही से मेरे से लिखा नहीं गया है बैली से 6 बटा 7% तो यह फेमस है इसको याद रखना यह होता है 300 बटा 7% तो मुलब 323 बटा 7 होता है समझ मां यह याद रखना यह भला कैसे निकाले के साथ दुनी 14 एक साथ चुकटा 2929 तो 294 में फिर छेट करें 300 बटा साथ आए तो यह होता है 3 बटा 7 तो टोटल बटा 7 आर के अंदर जो टोटल बोईज है यह 3 by 7 more than total boys in q अब q में total boys कितने हैं? 7 है और नीचे 7 ही आ रहा है तो 7 से 3 ज्यदा तो यह 10 है आ जाएगा clear अर फहमज में आई गया है यहां तक तो अब कुछ भी नहीं है अब क्या होगा? इसके अंदर 2 equation बनेगी एक एक्विशन यह बनेगी 10A प्लस 8B इक्वल टू 540 एक्विशन बनेगी 7A प्लस 5B इक्वल टू 360 फिर वहां से A और B की विल्यों आएगी ठीक है तो वह दो एक्विशन बना के आप एपन फॉल करते हो उसको केसलेट में सबसे बड़ी चीज है Confidence बाना टाइम ऐसे होता है कि मुझसे नहीं बनेगी यह चीज कभी भी निया निज चाहिए और इतनी इनफ प्रेक्टिस कर लो तो फिर यह चीज कभी नहीं आएगी कि मुझसे नहीं बनेगा फिर हर बार आप के मन में यह आएगा कि मैं तोड़ा रहा रहेगा इसकी विल्व है टेने प्लस एड़ी टू फाइफ फॉर्टी एको रिक्वेशन बनीए सेवने प्लस फाइफ बी एकवल टू तुरी सिक्स्टी ठीक है तो इनको सेम बनाएंगे तो इसको दस से कर देते हैं इसको साथ से कर दें यह किता आएगा सतर है तो इसको डाईल लिखते सेुटी यह सेवन्टी यह तो कड जाएगा यह दोनों तो कड़ी जाएंगे कि मैनेस करेंगे तो इसे डायेट करना एक्जाम के अंदर आपको ऐसे पूरा प्रेजेंट लेके जल्दी होगा फिर आप दोनों को गुणा करके फिर वापस लिखोंगे तो फिर टाइम चला जाएगा बी की विल्यू 30 पूट कर दो तो बी की विल्यू 30 पूट करते है तो अपन किता आएगा डेट सो अब क्या आप एक की विल्यू एक्विशन पूट करोगे नहीं क्योंकि देखो पी के टोटल पांसो चालीस पता है ठीक है तो दो सुचालीस इधर आगए तो इधर किता हैंगे 300 आएगे सो सिधी सी बात एक सो पचास है तो यहाँ पर दो सो दसी आएगे तो एक ही बेल्यू बी थी सा गई तो यहाँ पर किता आएगा 300 तो यहाँ पाया 200 समझ मैं आगया तो इसको मैं भी नोट कर देता हूं जो विल्यू है उनको आप भी नोट कर लो था है कुश्चन जल्दी-जल्दी शोलो अब आगे जलते हैं इसके क्या को कुश्चन थे पहला कुश्चन है टोटल बॉइज इन पी के अंदर टोटल बॉइज कितने थे वह तीन सो थे और वाट परसेंट मोर दें टोटल गल्स इना टोटल गल्स किती थी आर के अंदर 200 अब 200 से यह कितनी ज्यादा है पजन सो जादा है तो यह कितना हैं वन बाई टो वन बाई टो कितना होता यह सो काट दो वन बाई टो है 50% कवांस मैं आया कि आज आगे बोला है इसंध्स फाइंड्द आइवेर्ज नम्बर ओफ इंग गल्स और एवड norm युज कितनी थी 200 प्लस 240 तो 200 प्लस 240 चार सो चालिस डिवेड वे 2 करें किता है गा 220 अंसर ठीक है आठ है अंदर बोला है if 50% and 60% of total boys and girls respectively all from general category in queue ठीक है फिर आगे बोला है then find total students who are not from general category in queue क्यों के अंदर general category से नहीं है और what percent less than total girls इना ठीक है तो total girl आर के अंदर कितनी है यह पहले यह लिख लो हो आर के अंदर total girl है 200 ठीक है अब जो total boy और girl है क्यों के अंदर आप देखो 50% general category से है तो 50% नहीं होंगे सिधी से बात तो total कितनी है तो general q के अंदर boys क्यों के अंदर boys से 210 तो 210 का 50% 105 फिर 60% तो general category से है गल पट 40% नहीं होगी 40% निकाल लेंगे टोटल गल कितनी है एक्सों पचास तो एक्सों पचास का 40% किता होता है अब यह कितना हो गया 165 अब यह बोला है total students who are not from general category in qr what percent less than अब यह कितने कम है total girl from r 200 से यह कितने कम है 35 कम है सिधी से बात दिख रही है अब दोस्तों इसके दो कूशन simple simple थे इसलिए मैंने नहीं कर रहा है बिल्कुल इजी जी थे कि इसके अंदर बूला है store fold five different products pqrst in 2018 and 19 तो यहां पर समझ में आगया कि पांच store है कि क्यू आर आस टी कौन कौन से यह रहे 2018 2019 तो यह टेबल बना लिया करो कभी भी confidence down मत किया कोड़ों कि मुझसे नहीं बनी तीक है यह टेबल बनगी अब अपनको solve करना है बस अब यहां से यूनिट्स ओपी sold in 2019 2019 में जो पी sold हो रही है और 90 परसेंट का रिश्यों कितना होता है मन में निकालना है वो होता है नो पटा दस अब नो पटा दस होता है ठीक है अब लास्ट में क्या बोला है लास्ट में बोला है पी की दो अठरा की बोला है तो यह दस अठरा का आएगा तो यहां पर अगर टेन है इसका 90 परसेंट कितना होगा नहीं नहीं अभी तो पी के लिए हो जाएगी पांच तो यहां पर आजाएगा फाइफ यह दोनों पात एक में है क्लिए समीज में यहां से स्कूर अफ कर देता हूं मैं ठीक है आगे बोला है यूनिट्स ओफ क्यू एंड शोल्ड इन 2018 इस सेम तो 2018 में जो सोल्ड हो रहा है ना असकी क्यू की और स्की सेम है यह 5-8 है तो यह भी 5-8 होगा क्लियर रहां के बोला है यूनिट्स ओफ आर शोल्ड इन 2018 आर की जो दो जारा की है हां 40 परसेंट मोर दें देट उनिट्स ओफ एश्वल इन 2018 अब 18 की कितनी है उससे 40 परसेंट ज्यादा है इसका 40 परसेंट किता होता है फाइफ एका 40 परसें यूनिट्स ओफ टी सोल्ड इन 2018 अब दो जाएगा तो इससे दो ज्यादा तो आर की हो जाएगी समझ में आया यहां तक तो क्लियर बिल्कुल सिंपल सिंपल बूल रहे हैं आप पस यह बढ़ी करती है है यूनिट्स ओफ टी सोल्ड इन 2018 अब दो 2018 में जो ठीकी यूनिट है और 2000 लेस देन यूनिट्स ओफ आर सोल्ड इन 2018 2018 की आर है इससे 2000 कम है तो यह कितीन हो जाएगी सेवने माइनस 2000 क्लियर है यह बोला है कि टी की जो यूनिट है ना 2008 की वह 2000 कम है और 2008 की आर से यह कम कर दिया पने यहां तक 2008 कोलम क्लियर आगे बोला टू यूनिट्स ओप क्यों सोल्ड इन 2019 इस फाइफ इस्टो शिक्स ठीक है तो ऐस का किता है यह फाइफ है तो क्यों कर तूद नाइटीन का शिक्स तो यह सेम रिशो में हो जाएगी है क्योंकि यह 5 इस्टो 6 बोल रहे है इसलिए यहां पर 5 ही है अगर कुछ अलग होता त अंकर और यूनिट्स और आर सॉल्ड इन 2019 सेम तो पी और आर की दोचार चार नीश की सेम तो यह कितना है नहीं है तो आर का भी नहीं अगर आकर बोला है यूनिट्स ओप क्यों सौल्ड इन 2019 तो 19 की जो मिनुट्स है आर 60 परसेंट ओफ और आ यिसन ऑफ एससोल लिन 2,09 तो आयस में जो सोड़ हो रहा है किस्सित के हुए लिए टाव कैसे लिखा पने units of q sold in 2019 यह यह 60 परसेंट है अब कैसे निकाला देगो यह 60% है क्योंकि जो है ना 60% है कि ओफ एस ठीक है तो अभी क्योंकि अपन को पता है क्योंकि कितनी है क्योंकि छह है तो 6-6 कट जाएगा तो एस कितना आजाएगा 10 आजाएगा तो डाइट थोड़ा दिमाग आपका शर्व हो जाएगा आगे बोला units of r sold in 2018 is equal to units of t sold in 2019 तो आर कितनी है 18 के अंदर 7 है तो टी कितनी हो जाएगी यह भी 7 हो जाएगी क्लियर अब आगे क्विशन क्या बनती है आगे बोला है अभी तक तो सब वेल्यू आगई बट अभी आपने पास कुछ आया नहीं है नाटा निकली अभी यूनिट्स ओफ टी sold in 2018 and 19 अब 18 और 19 में जो एवरेज हैना is equal to units of q sold in 2018 ठीक है तो 2018 वाला का है तो एवरेज of units of t sold in 2018 and 19 इन दोनों का एवरेज किता होगा 7 है 7 है 14 है minus 2000 तो 14 है minus 2000 का एवरेज किता हो जाएगा 7 है minus 1000 ये टीका एवरेज ये किसके equal है equal to units of q sold in 2018 अब q कितनी sold हो रही है 2018 ये 5 है तो 5 है यह रख देंगे तो ये equation बन गई तो ये कितना है 7 है minus 5 है 2 है ये 1000 उदर चला जाएगा एक वेल्यू आगई पांस तो कुछ भी नहीं करना था इसके अंदे बहुत पांस आगई तो सब जगें वेल्यू पूट कर दो तो या तो आपने टेबल बना लेते हैं ये इसके अंदर ही एक वेल्यू पांस है ना इसको रफ कर देता हूं कि वह लेगी विव पांस रखते हैं फिर अपन कुछ करते हैं आप तो एक वेल्यू पांस है तो यह आप नोट कर लेना टेबल मैं इसको या तो एक टेबल और बनाई लेता हूं पास में अठारा उननेस और इसके टिक है तोок इसकेर रफ होटा अइगिए एक वेल्यू 500 आपनको पता है यहार रहता है पहनी कि यह स्चेबल बनाते है पन फोड़ा से जल्डी स्क occup लीगएगे पर मेरेगों को प्रोब्लेम और लोगों प्रोब्लम होगी देख Taiक ह contradd यहां पाएगा 25 यहां पाएगा 7 बंजे 35 यहां पाएगा 25 तो यह 3500 है 7 बंजे 3500 मैंने 2,000 पंद्रासो यह 9,500 आगे 6 बंजे 33,000 9,500 5,000 पाएग ज्यादा कर दिया यह 3500 तो इस सारी वेल्यू आगे कुछ भी नहीं थी इस डियाई के अंदर जो जो बोल जा था वो वो करना है बस केसलेट के अंदर यही है अपनको डरना नहीं है अगर आप डर गए तो फिर मामला घडबड हो जाएगा और फिर सोल नहीं ह होगा विशकी में लिखके रख लेता हूं के के वेल्यू थी इसकी ठीक है ताकि सोल्ट करने में असानी तो आपन कुछन पर जलते हैं इसके पहला कुछन के पहला कुछन बोला है यूनिट्स आप लिखके रखना है यूनि लूड ओफ आर आर नास्तोगे देन तो आर और कितनी है वह है 3500 और 2500 यह होगे 6000 और वाट परसेंट ऑफ यूनिट्स ऑफ सोल्ड हो क्यूं इन 2019 तो क्यूंकि 2019 की कितनी है वह तीन जाए तीन जार का यह कितना परसेंट है डाइट दिख रहा है 200 परसेंट है फिर भी निकाल देता हम आप लोगों के लिए दो से दो एक से ए तुआ चिछार तो है अगला कुछ है फाइंड एवरेज नंभर उभ यूनित उल्डाओ क्यू आर-टीन तु तो क्यू आर्ट की कितना कितना है याटीन के अंदर फच्छीस जो और कितना है 3500 ट कितना है पंदरा सो तो कितना होगे 2500 प्लस पे345 छे-जार प्लस साथ थाज नंबर यह हैं आगे चलते हैं कुश्यन नंबर 13 में है पाइंट रेशियो अफ यूनिट फोल्ड ओप एस एंड टी टुगेदर इन 2018 तो 2018 की बोल्ड है तो पचीस सो प्लस पंदरस यह हो जाएगी 4000 ठीक यह टी है कि टू यूनिट फोल्ड पी नाट टूगेदर इन नाइंटीन तो पी और आर कितिनी नाइंटीन के अंदर तो पी प्लस आर यह नो हो जाएगी तो आंसर आजाएगा फोर इस्टू नाइन तो थर्टीन का अंसर देना सेक्षन में क्योंकि आप लोगों को भी थोड़े मैंनत करनी पड़ाईगी ताकि मुझे लगे कि आप लोग क्लास देख रहे हो नहीं देखो कि तो फिर कोई मतलब नहीं हो जो पड़ाने का तो यह अंसर देना कमेंट के अंदर क्या आंसर है क्या कुश्चन नंबर लिखन कि एक की 32 तो पी की है ना टोटल यूनिट किती है अठारा अनुस की किती नहीं है यह 9500 टोटल यूनिट यह है ठीक है और सेलिंग प्रैस किती देरे की 32 रुपे फिर आगे बोला है यूनिट कोस्ट प्राइज हो इन बहुत यह तो तो साज एटीन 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 ए ठीक है ठीक है तो सेलिंग प्राइज इससे प्रोफिट आता है ठीक है तो इससे प्रोफिट आता है तो अब क्या होगा इन का डिफरेंस किता है 9500 कोमन ले लिया अब अब आगे चलते हैं अगली डिया अगई तो नेक्स डिया जा गई है यह डिया भी करते हैं इसका लेवल भी एच्छा है प्लास पूरी ज़ुड देखना दो ठीक है डाटा गेवन बिलो इस इनफोर्मेशन अबाउट नंबर आफ टेवल्स मैं मैनुफेक्टर भाई फॉर डिफरेंट मैनुफेक्टर ज्ट्र ए बी सी डी इन 2017 एंटीन चार अपन को मैंनुफेक्टर दे रहें कि ये चार कंपनी ए अबी ऋब्र यह मेनुफेक्चर करते टेबल 2017 और 2018 में कर रहे हैं ठीक है टेबल बना दिये पर नहीं ठीक है A B C D आगे बोला है टेव टोटल टेबल मेनुफेक्चर्ट इन 2017 एन 2018 आर रेस्पेक्टिवल आर 34,000 एन 38,000 रेस्पेक्टिवली तो 17 में टोटल हुई है वह कितनी है 34,000 ठीक है 18 में हुई है वह 38,000 यहां तक तो 60% किता होता है 3 x 5 तो B 5 A से यह हो जाएगा 8 है कैसे लिए यह चीज़ समझ लो आप एक बार बास 60% बोला है तो 60% 3 x 5 तो 5 किसका लगी है बी का इससे 60% जादा है इसका 5 x 60% 3 होता है तो A टे ले लिया आगे बोला है रेश्यो आफ टेबल मैनुफेक्ट्चर्ड बाई C to D is 4 to 3 तो इनका रेश्यो दे रखा है 4 अनुपाद 3 चार और 3 दे रखा है अभी कुछ भी नहीं करना है ठीक है तो इसको भी ऐसे रख जात है अगे बोला है ए मैनुफेक्चर्ड 1000 टेबल लेस देन बाई ठीक है तो डी जितनी कर रहा है ना एक जार कम कर रहा है तो इसको अपन अभी रोग देते हैं यहां पर इसको क्या कर लेते हैं अपन एक अलग रिश्यो बाम मैना लेते हैं यह 4a3 था इसको अपन ले लेते हैं फोर भी ठीक है तो अब आगे चलते हैं इन 2018 रेश्यो टेबल मेनुफेक्चर बाई ए टू डी इस टू इस टू थी तो एटीन के अंदर ए और डी का रेश्यो दे रखा है टू इसको माल लेते हैं तू पी इसको माल लेते हैं थ्रीपी किया ज़्यो टेबल मेनुफेक्चर बाई बाई बी एंच और फ़ाइ शेजार 500 तो एंच बी और र्सी पांच अगों सो थेडा घर टूल थाला अंदर दूम देसदंसा दी होगा तो बी और सी की तेरा जार है तो ए प्लस डी बचा तो 38,000 मैनिस 13,000 कर देंगे कितना बचाएगा 25,000 और ए और डी कितना है टू पी प्लस थ्री पी फाइफ पी तो पी कितना आ गया पाच्छों पचीस एक दो ती पांच जार लिए तो यहां पर पी हो जाएगा यह यह हो गया 15,000 ठीक है और इन दोनों की वेल्यू है 13,000 यह चीज तो क्लियर होगे इसको रफ कर देता है पर लास्ट मैं क्या बोला है टेबल मेनुफेक्चरड बाई बी इन 2018 अब बी के अंदर जो मेनुफेक्चर हो लिए और 50 परसेंट ओफ देट फ मेनुफेक्चर बाई इन 2017 अब 17 में एक इतनी एक इसका 50 परसेंट कितना होता है एक प्लस फोर भी प्लस त्री बी सेवन भी एकवल्टू दे रहा है 34,000 ठीक है यह सबका समतो 34 एक एक और एक्वेक्वेशन बनेगी यहाँ पर पर ने एक लाइन यह छोड़ी थी कि वह सत्रा के लिए बोला है अब डी कितनी कर रहा है डी कर रहा है थ्री बी से अजार कम करेगा यह ठीक है तो एक इतनी कर रहा है एक कर रहा है एक यह बन गई तो इसको क्या करेंगे अब इन दोनों को सोल करना है तो अब क्या करते हैं इसको तीन से करते हैं इसको साथ से करते हैं तो यह 21 कड़ जाएगा यह वेल्यू तो कड़ जाएगी यह कितना आएगा अब तो हैं 1349 जो जाएगा 50 तो यह बना चालिस प्रस को दोनूं को आड़ करना है कित्ता हम जाएगा यह जोडने Alma चालिस 45 कड़ पिच्चार से डिक एक 20IST इंदल्फय ट्यके ऩो इसको साथ से करेंगे कितना ऊज़ैगा मइने साथ हजाए और से शाए हूं ए तो 95 से 95 बढ़ जाएगा तो किता एक विल्यू आगे 1000 क्लियर तो एक विल्यू थाउजन आ गई तो किता हो गया यह हो गया 5000 यह हो जाएगा यह 4B 3B है ठीक है तो आप क्या बोला है अब यहां पर वेल्यू निकाले नहीं बैठेंगे वेल्यू रखें अब इसमें यह बोला सब्सक्राइब करेंगे तो इनको एड करेंगे तो यह बट अभी एक विल्यू अपने निकाली थी यहां पर किते हजार आ लिए तो यह कित्ता हो जाएगा ठीक है बी और सी का समता 13,000 तो अगर 4000 यह आ गया तो यह कित्ता हो जाएगा नो जाए ठीक है तो अब सबको एड कर लो हो गए प क्यों इसको क्वेशन सोर्ण क्रते हैं इसको में लिखले तो कहीं पर करूं में रहे हैं कि तो वापस लिखता हूं रूको इसको इदर आप लिखता हूं आप भी लिखके रखो ताइए आंसर जल्दी क्लिक कर रपाएं ए भी सीडी आट अजार पांच अजार बारा अजार नोजार यह है सतरा के अंदर यह यह दा अठाला दस अजार चार अजार नोजार पंदरा अजार अब आगे चलते हैं अब पहला कुशन क्या रहा है पूरी वीडियो देखना हो दोस्तों में रिक्वेस्ट कर रहा हूं क्योंकि मैंने काफी इच्छा कंटेंट मनाया आप लोगों के लिए तो वीडियो पूरी देखो तो परेज़ेंट टेबल्स मेनिफेक्चेर्ड बाइ एंसी टोगधर इन 2017 ए और सी की दो जियाख सत्रा में कितनी हैं तो A, C 17 20,000 तो इसको सोल कर लेता है अपन पहले 20-0 किन दो जिरो से यह दो जिरो कि क्या चाहित है किसे तरना यादा किसे जिया जैए सिखी आपक्षिन नम्र नम्र ने अग्ला कुशन बोला है फाइंड रेश्यो टेबल मेनुफेक्चर्ट बाई बी इन 2017-18 टूगेदर तो बी ने 17 और 18 में कितिनी किये 5000 प्लस 4000 नोजार टू टू टूगेदर टू टेबल मेनुफेक्चर्ट बाई इन 17-18 तो डी ने कितिनी है कितिनी किये 15,000 प्लस 9,000 चोई सजा तो तीन जिरो तीन जिरो ये डाइट कर जाएगा तीन तडी का नो तीन आटा चोई तो अंसर आ जाएगा ठीक है अगला है एवरेज ओब टेबल मेनुफेक्चर्ट बाई ए न सी तो ए और सी ने 18 में कितिनी किये दस जार प्लस नो हो जाए 19,000 बटा दो और हाउ मच मोर और लेस देन एवरेज ओ टेबल मेनुफेक्चर्ट बाई बी एंडी तो तो बी और डी ने 17 में कितिनी किये नो हजार प्लस पाँचा चाओधा जाए दोनों के एवरेज बोला है तो क्या करते हैं बेस सेम है तो पाँची जार बटा दो हो जाएगा बटा दो करेंगे तो किता आएगा पच्छी सो आगया पच्छी सो अप्चिस सो अप्शन नमबर सी तो 19 और 20 इन दोनों का कमेंट आंसर देना अब कमेंट आंसर देना ठीक है है कि हमवर्क है यह दोनों कुश्यन उन्नीश तेलेगाम चैनल जरूर जोन कर लेना इसका अंसर भी हमवर्क में देना अब अगली डिया में करवाता हूं अगली अच्छी अगई है अब इसके बाद टीन सेट हो रहे हैं एक वे पानी पिल लेता हूं अगला सेट है मैंस मेंस लेवल की डियाई भी मैंने बहुत शारी करवा रिखी दोस्तों आप लोग देखते नहीं हो देखना हो भी जाते है इन आइटी देली देल और फोर ब्रांचेज इस देट सीएस मेकेनिकल शीवल एन इलेक्ट्रोनिक्स ठीक है नंबर ओफ बोईज इन शीवल तो यहां पर पता चल गया यह गल्स है बोईज गल दे रखा है चार ब्रांच जरी है अपन तो टेबल बन ठीक है अब बोई गर्ड दे रखाए अपन को बोई इधर दे रखाए गर्ड अब अब स्टार्ट करते हैं क्या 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 बूले जोपन लिखते जाएंगे ठीक है । is कि नंबर ओब बॉइस इन शिविल के अंदर जो बोई है ना 50 परसंतं डोर्ड बोईज जो है ना सीविल के अंदर वह फिफिटी परसंट यह छो हैना सीविल के अनर्गान और service के परसेंट र Northern स्ट्टोनिक्स अब 50% किता होता है वन बाइटू ऑगे बोला है टोटल नंबर ऑफ स्टूइंट इन electronics इलेक्टॉनिक्स के अंबर टॉटल स्टूडेंट्स है न वह 75% ओद वह तोटल सुडेंट्स मेकनिकल 75 परेसंट कितना होता है 3 x 4 तो यह एकर 4a है तो इसका 75% तो यह कितना होगा 3 तो इन दोनों को merge करेंगे तो इसको 3 से गुणा करेंगे तो यह किता आएगा सिक से इसको भी 2 से गुणा करेंगे इसको 2 से किया, तो यह हो जाएगा 8 है, समझ मैं है? तो इसको 2 से करेंगे, into 2, तो इनको मैं मिटा कि यहाँ पर 8 लेकर हो, ठीक है? तो यहाँ पर आएगा 8 है, ठीक है? तो यहाँ पर आएगा 6 है, clear हो गए यह तो? यह line पूरी रफोंगे यहां पर आगया 6 है ठीक है श्क आगया यहां पर तो आप क्या करना है अहां अगर यह इसको पर ने तीन से गुणा किया था तो इसको भी तीन से करेंगे क्योंकि इसका यह 50% समझ में आगया यहां तो तो क्लियर हो गया फिर आगे बोला है रेश्यो गज इन मेकेनिकल तू देट ओफ इन सिवल इस तू फाइव तो इसको एक नया रेश्यो में लेला थे शिक्स भी फाइव ठीक है फिर आगे चलते है शिक्टी परसेंट ओफ दे स्टूडेंट्स इन सब्सक्राइब इसब्सक्राइब आगे चलते हैं और शिवल आगे जाए और तो यह क्यों आप अगे स्टमुर्ण है दूएं मूर और उच जी स्ये अगे तो यह कितने है इस एकुआ है किसके क्वल है नंबर बॉई-च के अदर तो बोई-च कितने बोई तो निकितनी है which is 10 more than the number of girls in electronics electronics में कितनी गल्स है 3.6 है तो इससे यह 10 जाद है ठीक है यह बाद में एक्वेशन मना लेंगे इसके अब अब आगे देखते है नंबर ओफ गल्स इन सीएस सीएस में जो गल्स है इस 75 परसेंट मोर दें नंबर ओ बोई इन मेकनिकल तो मेकनिकल के बोई से 75 परसे कहां इसका फॉर फिफ्सक्ता होगा इसका 4 लोगा जो यह पॉर बी किसके एक वह यह विच बोले और विच मेखनीकल के लिए वह बोले तो मेकनिकल के बोई से 5 वे फॉर फिर आगे क्या बोला है नंबर और गल्स इन सीएस जो गल्स के अंदर सिसके अंदर गल्स है ना यह 75 परसेंट मोर दें दर नमरों बोई जिन मेकनिकल 75 परसेंट होता है त्री बाई फॉर यहां पर फॉर है इससे तीन ज्यादा इससे मतलब 75 परसेंट ज्यादा तो यह कित्य होगी सेवन भी ठीक है तो यह क्विशन मन गई क्लियर अब आगे क्या एक अपने लाइन मिस करी थी उसका अपन यूज करेंगे पूरा ठीक है एक लाइन मतलब मिस ने अपना छोड़ी थी वो लाइन के थी यह रही वो लाइन यह रही थी 10 मोर देन बली अब क्या बोला देसके अदर नमबर ओप गल्स इन सिविल इस इक्वल तो नमबर ओप ब इनसे 10 ज्याते है तो एक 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 वेसन और क्या बन जाईगी एक एक एकोईशन और बनेगी यह यह बन जाईगी ठोटल कितने हैं फोर बी plus 6B equal to 8 तो एक question यह बन जाएगी क्योंकि देखो boys plus girl equal to total होगे तो यहाँ पर किते है 4B plus 6B किते होगे 10B 10B की value होगे 8A के बराबर इसको काटेंगे किता आएगा 5B की value आगए 4A के बराबर ठेक है तो 5B की value तो 4A के बराबर 5B की जीए 4A रख देते हैं तो 4A equal to 3.6A plus 10 तो यह किता आएगा 0.4 0.4A की value 10 तो यह जाएगा 0 इधर आएगा तो A की value किते आगए 25 समाज में आएगा तो A की value 25 रख दे तो A की value 25 यहाँ भी रखेंगे तो B की value किते आजाएगी तो A की पार्ट को रफ कर दूं में एक बाएग अब इनके value पूट करते थे इनके अंदर सब के अंदर तो B की value किते है 20 तो यहाँ आजाएगा 100 B की value 20 है तो यहाँ आजाएगा 80 A की value 25 तो यहाँ आजाएगा 75 तो 2.4 इंटू करेंगे 25 तो 25 दूं 50 तो यहाँ 60 आजाएगा देख लेता एक बार वापस इंटू 25 पॉइंट उड़ेगा नीचे चाहिएगा 10 पांच दो बारा पंच आट यहाँ कैसी किया मैं बता तो पहला वला तरीका कैसी किया मैंने 25 इंटू दो करा 50 पच्छीस इंटू 0.4 पच्छीच ओक सो मलब 10 हो जाएगा अब पच्छीस इंटू 3.6 तो 25 पिचेतर प्लस पॉइंट शे करेंगे इंटू 55 पच्छीच ओक नभा जाएगा अब कितना है 20 तो 120 और से एक सोचैलिस ठीक है तब इसकी वेल्यू भी अपन नोट कर लेता है कहीं पर ताइकि आगे अराम से हो जाएगा तेकि इसकी वेल्यू भी नोट कर लेता है अब कुश्शन सोल करते हैं इंगे कुश्शन क्या बोला है नमबर आप स्टुदेंट्स इलेक्ट्रोनिक्स स्टुदेंट्स जोग्ते हैंशाट्प्लस नभैंए डैटलिएस के अंदर बोईच कितने हैं किसे स्टुछ से कितना ज्यादा है पचास ज्याता है तो ही तब जाता है 50% डाएट दिखरा रहा है तांसर आजाएगा 50% आगे करते हैं, 22, find the difference between number of gulf in all the given 4 branches together and the number of students in class CSN mechanical, तो total 4 के अंदर gulfs कितनी है, add कर लेते हैं, 100 plus 120, 220 plus 40, 260, 360, 360 plus 90, 450, तो टोटल girls है, टोटल boy कितने हैं, CS plus mechanical में, CS plus mechanical में total boys बोल रहा हैं, तो CS और mechanical में total boys accessing, total number of students बोल रहा हैं, sorry boys नहीं बोल रहा है, तो number of students CSN mechanical together, तो CS में total students 240, ठीक है, plus mechanical में 200, तो 200 plus 240, 440, 440 और यहन का difference किता है, 10 का है, ठीक है, तोटल number of boys is CSN mechanical together, CS और mechanical में total boys कितने हैं, CS और mechanical total boys बोल रहा हैं, together is how much more than, total number of boys in civil and electronics together, तो civil और electronic में total boys कितने हैं, civil और electronics में 190, ठीक है, नहीं, 190 तो गहल्स होगी, sorry, civil electronics में boy कितने हैं, 135, तो 135 इनका difference किता है, 5 इस में एड़ेगा, 140 पेताली, पेताली के रहा हैं, पीछे काफी आवाज आ रही होगी दूस्तों आपको, मेरी बाहन जी बहुत शेतान हैं, मस्ती कर रही हैं, ठीक है, तो 25 का अंसर भी आप homework में देना, क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं करवा पा रहा हूं, क्योंकि मेरे को घरवाले आवाज लगा रहे हैं, यह भी homework में देना, क्योंकि आप करें लोगे हैं, मैंने शोल कर रहा हूं, अब आगई है, दोस्तों सबसे अच्छी डियाई, और यह वेंड डाइग्राम किसमें बहुत मज़ा आएगा, तो फूरी देखना आप, यह वाली वेंड डाइग्राम इसे बहुत बार में समझा चूक, बढ़ आज वापस समझा रहा हूं, इसको पूरा अपना कॉंसेंटरेशन हाई रख लेना, क्योंकि अब यह वेंड डाइग्राम बहुत इंपोटेंट होने जाने है, ठीक है, एक सेकेंड टूकना मेरे कोल आ रहा है, मैं टेंड कर लेता हूं पहले, ठीक है, अब इच स्टुडेंट हैस टू सलेक्ट, एटलिस्ट उस डिया के अंदर एटलिस्ट वर्ड यूज़ोगा, एटलिस्ट वन स्पोर्ट, अमंग क्रिकेट, फुटबॉल, एंड बेडमिंटन, इनमें से कम से कम एक चूस करना है, एटलिस्ट वर्ड आगया, इच वर्ड आएग क्रिकेट, फुटबॉल, बेडमिंटन, तो बना लेते हैं, क्रिकेट, फुटबॉल, यहांपर है, यह बेडमिंटन, ठीक है, डागराम बिल्कूल एकदम, शेव में निये बना पर उस पे मत जाना है, सोल कैसे करना उस पर जाना है अब है स्टुडेंट्स फूप ले ओनली बेड़ बिंटर अब जिनको बिल्कुल बैसिक नहीं पता वो तो इस डे को समझ नहीं पाएंगे और मैं फिर भी बिल्कुल बैसिक से बता रहूं एक बार बता रहूं जो केवल ओनली को ओनली बोलते न यह वाला केवल ओनली वाला पार्टी यह ओनली वाला पार्टी समझ में यह चीज़ें नहीं आएंगे क्लियर हो गया अब आप मैं लिखता हूं देखना आप कुशन स्टार्ट करते हैं पर पहले बोला है स्टूदेंट्स फूपले ओनली बेड्मिंटन यह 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 रहा यह ओनली वाला पार्टी है तो 50 प्रसेंट्स होता है वन बाई टू तो अगर यह टूए है इसका 50% है only badminton 1 यह हो जाएगा clear यहां तो clear and ratio of students who play only cricket two students who play badminton is 5 इस्टू 2 टो एक सेकंड रोबना दोस्तों काफी ज्यादा तो एक सेकंड में उनको रोक क्या तो कि दोस्तों काफी आवाज कर रहे तो अब करते है अपन कहां पर थे अपन पहले लाइन पड़ी थे अपन है आगे बोला था ratio of students who play only cricket जो केवल क्रिकेट खेल रहे है यह वाला पार्ट क्योंकि इसका यह 50% है और इन दोनों का ratio दे रहे है अपने मर्ज कर दिये फिर आगे चलते है students who play all the three games तोगेदर हा 50% of the students who play only badminton तो केवल badminton खेल रहे है वो कितने है टू है उसका 50% है अब जो तीनों गेम खेलेंगे ना वह वाला पार्ट होता है यह वाला तो इसका 50% किता होगा तो एका 50% दो का 50% एक तो यह पर जाएगा A clear आगे बोला है students who play both cricket and badminton अब cricket और badminton बोला है वोत तो यह वाला पार्ट होगा पूरा यह वाला तो मिल मैं है cricket and badminton together are equal to the students who play both football and badminton football and badminton but not cricket but not cricket अगर यह पर लिमिट लगा दीना तो उसके अंदर color चेंज करता हूँ मैं एक सेकंड रूपना तो यह वाला पार्ट होगा उसके अंदर only वाला तो इसके अंदर limit लगा दीना जिनको football और badminton पसंद है ठीक है जो football और badminton को select कर रहे हैं but not cricket तो वह वाला पार्ट यह होगा समझ में आगया तो इस वाली रहन को अभी छोड़ते हैं आगे चलते students who play both cricket and football जो cricket और football खेल रहे हैं ठीक है but not badminton badminton नहीं खेलते हैं तो वह वाला पार्ट भी यह होगा और 50% more than students who play all the three games इस एक का 50% किता होगा इसका अधा सिदी से बात यह हो जाएगा 0.5 50% more बोला है sorry 50% more बोला है तो 50% किता होता है 1 by 2 अब एक का 50% किता हो जाएगा 1 by 1.5 है नमज में आया यह 1.5 है के बोल यह वाला पार्ट बोला है इसके अंदर यह बोला है student who play cricket and football जो cricket football जो cricket football जो खेल रहे हैं but badminton नहीं खेल रहे हैं वह 50% more than जो तीनो गेम खेल रहे हैं इसका 50% जाता है students who play both cricket and football जो cricket और football खेल रहे हैं but not badminton इसकी बात कर रहे हैं के वह यह वाला पूरा पार्ट की बात कर रहे हैं यह जो खेल रहे हैं इसका 50% है केवल cricket और football खेल रहे हैं but badminton नहीं खेल रहे हैं तो यह कितना है 1.5 है यह 50% के बराबर है तो आपको सोचो 50% कितना होता है 1 by 2 और यह 1.5 के बराबर तो total कितना हो जाएगा 3 है तो clear होगा यहां पर 3 है आगा समझ में यह समझने अवली चीज थी तो इतना 50% 1.5 है अगर यह दे रखा है तो यह निकल लिया अगर यह 3 है पूरा और यह है तो यह कितना हो जाएगा 2 है clear होगा अब अपने एक लाइन बीच में मिस करी थी उस लाइन को लेके आते है अपन वह लाइन क्या थी वह लाइन यह थी students एक मिट वापस कलर red लेता हूं ठीक है यह थी लाइन students who play both cricket and badminton together cricket और badminton खेल रहे हैं यह वाला are equal to the students who play both football and badminton but not cricket football और badminton खेल रहे हैं यह वाला but cricket नहीं खेले तो यह 2 है समझ मैं कहने कमदब यह था जो cricket football football और badminton खेल रहे हैं वह किसके बराबर है cricket और badminton खेल रहे है उसके बराबर तो cricket badminton खेल रहे हूं कितने है वह 2 है और 2 है तो यह 2 है तो यह कितना हो जाए गाए बिलोजिए तो जिनको अभी जिनका हवा नहीं लगी है वो मेरी बेसिक वाली क्लास देखना जिसमें बेसिक से मैंने डियाग्राम बता है अब टोटल शुट्वेंट कितने हैं टोटल थे 990 टोटल थे 990 ठीक है तो अब क्या करेंगे इन सबको एड कर देंगे इसके पांच कुसंग करों दें सबस्थाइब गनाके आप नफूंसर दाकर करतेंगे तो यह क्यांता है अब देग firmware फ्लस एक प्लस एकिता हो गया नशिंज माइड प्लस 1.5 न Мы प्लस अब यह वाला पाट पूरा इसको एड़ करेंगे इसको एड़ करेंगे इसको एड़ करेंगे तो किता है चार दो छे दो आठ तो यह हो गया एट है एकवल है 990 तो किता आठ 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 16.5 है इसकी वेल्य हो गई 990 के पराबर clear यह इधर आ जाएगा नीचे जाएकर ऊधर चला जाएगा अब यह किसे कट रहा है अब यह तो 33 से तो यह क्लियर त्यत्य से दिख रहा है यह तीन बार जाएगा यह तेन से कट रहा है पांच बार नियुक्त शट्य आगई 60 एक यह की विल्यू हो गया यहां से अब वेल्यू पूट करो किता आएगा शे पंजे तीस, यहां पर आएगा छे दूनी 12, 120, यहां पर भी आएगा 24, 240, यहां पर आएगा 120, यहां पर आएगा 60, यहां पर भी आएगा 60, यहां पर आएगा 90, यहां पर किता आएगा, यह 90 है, इसको मैं बाहर लिकरा हूँ, ठीक है, तो एक डागराम और बना लेते हैं पर अगले पेज में उससे क्या होगा सारे कुश्ण सोल्ड करेंगे ना तो एक डाग्राम आप खुद भी बना लो लिख लो ताइकि यहां पर यह तीन सो क्यों बता है भुश्यन बता है नहीं है कि सच करना मैं सब्सक्राइब देना यह पीसाइब करें फुद्वाल बेडविंड है यहां यहां पर अपने विल्वन निकल है तीन सो आ रही थी यहां पर से समझेंगा आप लोगों को अच्छे से यह कलर दिख रहा है ठीक है अब क्या बोला है अब देखो एक चीज पहले समझ लो केवल ओनली बोले ना केवल ओनली क्रिकेट तो 300 अंसर आएगा यह बला केवल ओनली फुटबोल बोले तो यह आएगा और अगर बोले कि बोत बेड बेडमिंटन बट नोट क्रिकेट तो 120 आजाएगा समझ में आया तो अब यह कुश्चन से समझते हैं वैसे मैंने बता दिया पूरा जिनको समझ में यह वापस क्लास देख लेना आप एक बार हैसे से कुश्चन बोला है find the number of student who play cricket and football together cricket and football together तो यह कितना यह वाला पूरा पा कुश्चन से और क्लियर होगा आपके अब चलते हैं 26 पे अगले 27 पे 27 के अंदर बोला है find the total number of students who play at least two game at least two game मतलब कम से कम दो गेम तो अधिक से कितने भी खेल सकते हैं कम से कम दो खेलेगा at least तो maximum दो से ज़्यादा किते भी घ्याल सकता है ठीक है तो at least two games ठीक है तो यहां से निकालेंगे पर at least at least two game किते हैं यह रहा टू गेम यह रहा टू गेम एट लिए तो यह होगा है but at least बोला है तो तीन गेम वाले भी एड होगे तो यह किता अगर 60 60 120 120 120 240 240 प्लस 90 330 समझ माया इसका अंसर क्या आएगा 330 एटलिस वाले अंसर आएगा 330 समझ माया अब आगे बोला है तोटल नंबर ओप स्टुडेंट्स फू प्ले क्रिकेट जो क्रिकेट खेल रहे हैं क्रिकेट क्ते हैं तोट्र किरिकेट और वाले जो है यह रहाएं है तोट्र क्रिकेट में ये पूरा सरकल और यह पूरा सरकल बैइट होगा देंगा यह ukar費 कि फ्लस साथ साथ एक्टो बीस प्लस नब्ब नौए दो सो दस तो यह हो गए टोटल पोगेश्अ willst विखन दीनं कितना है दो dans 66 120 एक्सोबीस बारती की 10 більिँ सो साथ है अல्य विखी ऊपाफी क्रिकेट वाले थी 501 बेड मेंटन की थी 360 क्या बोला है वाट परसेंड मोर और लेस देंड टोटल अम्हों प्ले बेड मेंटन इनका डिफेंस किता है एक सो पचास का 360 इसको सोल करेंगे तीनुपंजे 15 तीन एकम तीन तीन दूशे क्यता है पांसो बटा बारा बार चोक अच्छास दो बारे कम बारा आठ बटा बारा इसको सोल करतेंगे एक तालीस सई दो बटा तीन परसेंट आप सराएं अब आके जलता है अगला मैं बोला है टोटल नंबरो स्टुडेंट फू प्ले एक्जेकली वन मोर गेम अलोंग विद क्रिकेट के साथ एक और गेम खेल रहा है एक्जेकली बोला है हम एक्जेकली ठीक है तो क्रिकेट के साथ एक और गेम कौन सा खेल रहा है यह देखना अ मोर गेम बोला है, तो यह किता होगा, 90, 60, 150, and how much more or less than the total number of students who play exactly two more game along with football, अब फुटबोल के साथ two more game आया, तो वापस डेख रहा हैं में देखते हैं देखना है एक बार, two more game with football, अब फुटबोल के साथ two more game है, तो exactly two more game, तो two more game कौन से होगा है, यह होगा, two more game, 60, simple, तो 60, two more game, two more game मतलब, तीनों खेल रहे हैं, बात है, 150 minus 60, अंसर आजाएगा, 90, option number D, clear होगा, वेंडागरा, अब लास्ट बोला है, find the total number of students who play football, फुटबोल खेल रहे हैं, उनको सम निकालना है, अपनको सम निकाल दो सबका, अब फुटबोल वाले किते हैं, 240, प्लस 120, 360, प्लस 360, प्लस 60, और 90, 510, 360, प्लस D, 4, कित्ता हो जागा, 510, तो total football खेल रहे हैं, वो कित्ता हो गए, 510, तो एक डियाई का सेट भाई की है, वो भी अपन करी लेते हैं, ठीक है, तो यह आंसर होगया इसका, अब लास्ट, आंसर देस इसका अंसर होगया, अब लास्ट, लास्ट सेट भाई की है, तो आज अपने total, बहुत सारे सेट पढ़े हैं, तो इस वीडियो को आपको यह करना, एक सेकंड अब अपन को रोखना पड़ेगा, थोड़ी से अब क्लास को शायद अपन को इस सेट को रोखना ही पड़ेगा, एक बर वापस देखेंगे, अपन बाद में इसको, मुझे क्लास बेक करनी पड़ेगी, क्योंकि पापा का फोन आजा है,